तो question number 2 में एक block है जिसका mass 1 kg है is pushed up a surface inclined to the horizontal at an angle of 60 degree by a force of 10 newton 10 newton की force है इंक्लाइन पे एक block को चड़ाना शुरू कर दिया block 10 meter उपर चड़ गया ये देखो block 10 meter उपर चड़ गया इंक्लाइन पे क्या निकालना है work done by frictional force friction ने कितना काम किया मुझे सिर्फ ये बताओ जब ये block उपर चड़ रहा होगा तो friction कहां काम करेगी नीचे displacement कहां पर होगी उपर तो work done by friction क्या होगा work done by friction होगा friction into displacement into cos of 180 obviously negative work done है पर उसने negative लगाया नहीं है चलो magnitude निकाल दिया कोई बात नहीं अब force of friction होतीक है mu times normal reaction into displacement और inclined plane में याद करो normal reaction क्या होता है ये mg है ये 60 degree है ये mg cos of 60 है और यही इसका normal reaction है तो यहाँ पर force of friction की जगा put कर देना normal reaction की जगा mg into cos of कितना 60? into 10 mu की value question में कितने given है 0.1 तो mu solve करो क्या answer आ रहा है check करो keys check करो keys आपके पास है option number B आ रहा है 5 जूल आ रहा है वैसे negative होना चाहिए था पर चलो सभी में negative नहीं लगाया तो answer B option मा कर देना good out इसमें point समझ में आ रहा है यहां तर question number next question number जो करना है वो यह करना है इसका answer क्या होगा देखो इन चारो ग्राफ में से आपको देखते हुए यह बताना है किसका work done जाद है किसका work done कर में है पर यह चेक करो यह ग्राफ किसके बीच में है force versus displacement force or displacement कर में अगर मैं area निकाल लूँ तो मुझे क्या देगा amount of work done जिसका area बड़ा होगा उसका work done जादा करो start किसका area बड़ा है वहां से शुरू करो option number क्या mark करेंगे इसका answer C ही नहीं अच्छा w3 मतलब w3 ओके a option होना चाहिए a या b में से क्या mark करोगे अगर paper में आया तो a mark करोगे ओके check करें सबसे पहले graph number 1 में यह area देख लो triangle के area है graph number 2 में area यह area तो ही है साथ में यह area भी add हो गया तो इसका area इससे तो बड़ा ही है तो इसका work done बड़ा हो गया फिर अगली figure में यह तो ही है साथ में triangle और जोड़ दिया तो इसका area सबसे बड़ा है फिर यह तो negative areas है negative में तो work done घट जाएगा माइनस हो जाएगा एरिया, तो सबसे बड़ा एरिया किसके है, C का, फिर किसके है, B का, तो W3 greater than W2, फिर greater than W1, और फिर W4, तो ए उप्शन मांक कल देना असला है, पॉइंट समझ में आ रहा है कि कैसे चेक करना है, एरिया कैसे चेक करना है, कौन बड़ा कौन चोटा, कोई डाउट इसमें, ठीक, नेक्स्ट, पर एक ब्लॉक है, जिसका मास्ट 2 केजी है, और यह मैं बना देता हूँ ब्लॉक, 2 केजी का ब्लॉक है, और इसकी स्पीड किती है, 4 मीटर पर सेकेंड है, एंटर अर रफ सर्फेस, यहाँ पे फ्रिक्शन पैसेंट है, रफ सर्फेस है, such that यह सर्फेस X is equal to 0.5 मीटर से लेके, X is equal to 1.5 मीटर तक चलती है, रिटार्डिंग फोर्स की वेल्यू, इसमें, F is equal to minus K into X है, और आपको K की वेल्यू, कुश्चन में कितनी की बन है, 12X है, तो स्पीड अफ दी ब्लॉक, जब यह बाहर निकलेगी, वो कितनी है, यह कुश्चन है, तो इसके अंदर क्या हुआ, मुझे एक बाद बताओ, Friction के बाद Speed घट जाएगी मानते हो, तो there is decrease in Carnatic Energy, यह decrease in Carnatic Energy किसने की, Friction के work done ने की, तो Friction का work done, is change in Carnatic Energy, work energy, थर्म लगा दे, तो final energy कितनी है, half into M into V square, initial कितनी है, half into M into 4 square, is work done by Friction, अब problem ही है कि force variable है, और work done by integration ही निकलेगा, तो integration से क्या हैगा, minus 12x dx, f dx, और minus लगाना, क्योंकि work done में Friction में नेगेटिव होता है, और वैसे भी, final energy कम है, initial energy जाद है, तो difference तो negative हो गई होगा, limit क्या लगानी है, x is equal to कितना, 0.5 से लेके, 1.5 तक, और check करें, इसके अंदर V की value, क्या आएगी, mass आपको पता है, try करें, C option, work done कैसे निकलेगा, Friction कासर, variable force है, एक constant नहीं है, kinematics से एक constant में काम कर रही थी, अगर कर तो सकते हैं, इसमें integration ही उसकरने पड़ेगी, उसमें भी, जुरूत किया है, इतना असान तरीका पता दिया, change in kinetic energy, amount of work done by friction, इससे असान तो कुछ ही ही नि, ultra work power energy, तो कानमेटिक को असान कर रही है, और हम वापस कैसे जा सकते हैं, इस आदर ही कहें, कितना असर आ रहा है, ABCD में से, ना ना टोटल, आपको V निकालना है न, mass put करो, U put करो, V निकालो, V कितना आ रहा है, चेक करो, 2 meter per second आना चाहिए, इसमें, 2 meter per second आनसर आना चाहिए, C, उसे integrate करो, values put करो, और V की value निकालो, यह तो उल्टा NCRT के अंदर भी किया था, हमने booklet के अंदर भी ऐसा question किया था, same question है, तू आ रहा है, समझ में आ रहा है यहां तक कैसे करना है, put out इसमें, ठीक है, next question number six के बाद, question number seven, तुर बाद, झाल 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 तो परसन पुशिज अ बॉक्स on a horizontal platform surface उसे 200 newton की force को अप्लाई किया पंदरा मीटर तक उसने बखसे को धका मारा फिर वो ठक गया और फिर उसने force को कम कर दिया 200 newton से 100 newton पे force को ले आया तो question है total distance through which the box has removed is 30 meter तो work done कितना किया देखो यह बड़ी लंबी कहानी है मदब आप इसको numerically करोगे तो बहुत मुश्किल होगी क्योंकि आपको इसमें बखसे का mass भी नहीं किवन solve क्या करेंगे तो इसका best तरीका यह होता है आप इसमें graph plot कर ले x versus f का force पहले constant लग रही है कितनी 200 newton फिर force कम हो गई कितनी 100 newton 100 newton दख force लगानी शुरू कर दी उसने और total displacement यहाँ पर कितनी है 30 meter और यह displacement कितनी है 15 meter ऐसे और आपको fx graph पता लग गया और उसने यह बोला भी कि force linearly reduce हो रही है linearly का मतलब straight line में reduce हो रही है तो आप अगर इसका work done निकालना चाहते हैं तो इसका क्या निकाल दे एरिया निकाल दे एरिया इसका एरिया निकाले और mark करें क्या option आ रहा है तो इसके अंडर पूरे का पूरा एरिया निकालना पड़ेगा आपको यह पूरे का पूरा एरिया निकालने और देखें जड़ा क्या अंसरा रहा है इसका एरिया और रेटेंगल और एरिया और ट्रेपेजियम जो करना चाहते हैं वैसे करें क्या अंसरा रहा है किरिया निकालने इसका कितना रहा है? Option number A A option है बिल्कु सही तो option number A mark कर दे इसमें method समझ में आ रहा है कि क्या करना है इसमें? झाय कर दे रहा है? कि अग्मा झाय कर दो खेnię हुआ ठो तो कि उय कि अब बैस तरीका ना ग्राफी है क्योंकि इसमें मांस गेवन नहीं है तुम्हें विलॉस्टी कुछ गेवन नहीं है तुम लगा हूगे क्या यह को बता दो तुम अब लगाने को कुछ है यह नहीं कर पाओ गया क्योंकि आप अगर सौड न्यूटन की फोर्ग से कर सीधा मुल्टिप्लाइ करोगे बात नहीं बनेगी क्योंकि क्योंकि फोर्ग लीनियर्ली डिक्रीद हो रही है तो सो से सौ भी तो ही उसकी विरिशन कौन लेगा वो त लिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्योंकि प्लेटफर्म उपर जा रही है क्योंकि प्लेटफर्म उपर जा रहा है प्लेटफर्म एक लिफ्ट की तरह काम कर रहा है प्लेटफर्म उपर जाती है तो नॉर्मल रिएक्शन का फॉर्मला क्या होता है g प्लस a right clear है तो नॉर्मल रिएक्शन की वेली वाइएगी m into g प्लस a की जगा गा g बाई 2 So, normal reaction is colum to 3 m g बाई 2 आ गयाmerce step clear है तो पहले lift वाला case यूज करके normal reaction की value निकाल ले है अब work done निकाल ले है अब normal reaction कहां काम कर रहा है उपर displacement भी कहा होने वाली है उपर तो work done की value क्या होगी force normal reaction का work done है तो normal reaction into displacement into cos of 0 क्योंकि both are acting in same direction तो normal reaction की value किती है 3mg by 2 और s की value निकाल लो 0 plus half ये पूरे lift उपर जा रही है with an acceleration of g by 2 into t square ये s की value को उठा के यहां पर put कर लो half into g by 2 into t square और option बताओ क्या रहा है c option है c option आएगा point समझ में आ रहा है कि normal reaction का work done कैसे निकलेगा पहले normal reaction निकलेगा फिर normal reaction का work done निकलेगा को doubt इसमें लगेगा अगर तुम ये जो formula लगता है n is equal to n minus mg में वो तब लगता है जो तुम ग्राउंड पर हो अगर तुम खुद lift पर जाके खड़े हो जाओ तो तो तुम्हें ये mask किस पर नजर आएगा रेस्ट पर और अगर रेस्ट पर नजर आएगा तो आप क्या बोलेंगे इसमें इसका weight mg है और ये suit of force experience कर रहे है m into कितना जी भाई 2 तो normal reaction क्या है इं दुनों को एड़ कर तो answer लगेगा यार चुनि लगेगा point समझ में आ रहा है यहां तक लगेगा next झाल a a a 13 का हाँ B है, बिल्कुल सही, chain वाली problem है यह हमारी, तो question में क्या given है, एक chain है, याद करो chain वाली problem होने कीजी, center और mass से, और chain कितनी हवा में लटक रही है, 60 cm, यह लो, इतने meter chain हवा में लटक रही है, अब 0.60 meter का mass क्या होगा वो निकाल ले, अगर chain की length 2 meter है, और total mass कितने है, 4 kg है, तो 2 meter 4 kg mass है, 1 meter 4 by 2 mass है, और 0.60 meter कितना mass है, 4 by 2 into 0.60, इसका मतलब 1.2 kg mass है, तो mass हा गया, तो यह mass कहां पर पढ़ा होगा, center of mass पर, 1.2 kg center of mass पर पढ़ा होगा, और center of mass से यह distance है कितना, 0.30, 0.60 कहा था, 0.30, तो work done की value क्या हैगी, m, g into h की जिगा, 0.30, भी option mark कर लेना, point clear है यहां तक, तो chain वाली problem भी हमने की थी, कैसे करना है, समझ में आ रहे हैं यहां तक, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक हैं यहां तर, नेक्स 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 विश्चिन, झाल झाल तो question है force की value इसके equal है variable force है तो work done by force during the displacement 2 से 5 मेटर क्या होगी तो variable force है तो work done कैसे निकलता है F dy की integration तो F की value किती है 5 प्लस 3 y square into dy 2 से लेके 5 तक प्लीज यसे integrate करो और answer बोलो क्या रहे 132 jule आ रहे है बिल्कु सब्सक्राइब point समझ में आ रहा है यहां तक 135 jule ठीक है यहां तक quit out इसमें ठीक next है yellow कि अवाचर झाल यहां प्लीज यहां जए हा hugely अवाचर है यहां प्लीज communicate क्वेस्चन है, टू परसंड A and B perform same amount of work, तो amount of work दन दोनों बंदों का same है, और एक बंदा जो force लगा रहा है, वो कितने angle पर लगा रहा है, 45 डिगरी पर लगा रहा है, और एक जो force लगा रहा है, वो कितने angle पर लगा रहा है, 60 डिगरी पर लगा रहा है, work done same है, तो F A into D into cos of 45 is equal to F B into D into cos of 60, इसे प्लीज सॉल्व करो, F A और F B की value चेक करो, कितनी आ रही है, 1 by root 2, चेक करो, 1 by root 2, और compare करो इसके साथ, तो X की value क्या हैगी याँ पर, 2, चेक करो, 1 by root 2 आ रही है, और compare करके, X की value इसमें 2 आएगी, समझ में आ रहा है यहाँ तक, amount of work done, दोनों बंदों का exactly, same है, बस angle का ही फरक है, तो force की ratio आ गी, force की ratio की बादाशर आ गया, point समझ में आ रहा है यहां तक, ठीक, क्या है, point यहां तक clear है, to next day, क्या है, झाल झाल क्रिकेट बॉल ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन लगता है मेरे को इसकी स्टेटमेंट बहुत सही नहीं लिखती हुई शायद जानके कंफ्यूज किया हुए मेरे को लगता है इस थ्रोन वर्टिकली अपवर्ट्स तो क्रिकेट बॉल को अमने ऊपर फैंक दिया और हमने क्रिकेट बॉल को कितना ऊपर फैंका ? 15 kg की बॉल है और हमने कितना ऊपर फैंका ? 20 मीटर ऊपर फैंक दिया तो ओविसली इसके पास एनर्जी कितनी दी हमने ? MgH से आजाएगा तो इतना वर्क दन किया तागी बॉल 20 मीटर ऊपर चली जाए बात खत्म हो जाती है अब क्वेस्चन है अब वो कह रहा है यह जो पूरा काम है वो एक मशीन कर रही है और मशीन क्या लगा रही है constant force लडाती जा रही और बॉल को ऊपर उच्छलती जा रही है वो calling machine नहीं आती मशीन फैंकती जा रही है अलग-लग उसमें तो ये उपर की दरबॉल फैंकती जा रही है अब वो कह रहा है कि जब वो बॉल फैंक हरी है तो इतनी force लग रही है and moves horizontally a distance of 0.2 meter while launching a ball अब यह बड़ी confusing statement है जब मैंने पहली बार यह question किया तो मेरे को ऐसा लगा कि यह horizontally move कर रहा है और angle इनकी बीच में क्या होना चाहिए force or displacement में 90 तो work done क्या ना चाहिए 0 तो फिर मैंने सोचा अगर 0 work done बाल किसमें उपर फैंकती फिर बाल खुदी ऊपर चलेगी मेरा work done 0 और बाल उपर पहुँचेगी यह तो होनी सकता तो कहीं कुछ तो गड़बड है logic तो सही लगा रहा हूँ तो कि force तो उपर ही लगेगी और वो गयर है moving horizontally actually में वो यह कहने की यह कोशिश कर रहा है कि यह machine horizontally move कर रही है इस तरीके से कभी दर move कर रही है कोई दिक्कत नहीं है but इसके अंदर कोई ऐसा system है जो बाल को उपर उच्छाल रहा है जैसे spring system है वो spring के displacement जैसे point force लगती है point 12 meter के लिए क्योंकि वो कितना move करती है तो हम क्या करता है वो जो ball है उस पर फोर्स लगाता है point 2 meter तो work done करती है यह machine f into 0.2 लेकिन एक बात पक्की है work done तब ही माना जाएगा जब इस displacement भी उपर की तरफ ही होगी तो गोली तो यह उपर ही चला रहा है लेकिन move कैसे कर रहा है horizontally तो यह horizontal motion का कोई काम नहीं है इसमें इसमें गोली उपर ही चल रही है ball उपर ही जा रही है तो force भी उपर है और displacement भी ऐसे उपर है तो f into point 12 point दो उपर लेना पड़ेगा तो f into 0.2 into cos 0 दोनों उपर की तरफ है is equal to mg into edge यहां से solve करके force निगालने ना answer आजाएगा हाँ statement confusing है तो आप यह पहली बार करें तो यह confuse कर सकता है कि यह horizontal का मसलब क्या है पर आपने force और displacement में angle 0 ही लेना है क्योंकि गन उपर की तरफ है तो force भी उपर लगा रही है displacement भी उपर लगा रही है क्योंकि तरफ है ठीक है तो यहां से निकालने ना 150 next देखो एक बात तो समझ लो क्योंकि अगर h height से जाके वापस h पर आती तो 100% energy की 100% energy उसके पास है कोई energy loss नहीं है तो अगर h से लेके h पर 2 पर हो रहा है तो 50% energy loss है तो answer 50% पक्ता आएगा फिर वो कह रहा है कि जब यह ball ground को strike करती है u is equal to 0 ground को h height पर strike करती है तो उसकी velocity क्या होगी v square minus 0 square 2gh से answer क्या हैगा under root of 2gh तो आपका भी option mark कर लेना clear है यहां तक समझ में आ रहा है यहां तक कैसे करने 50% सीधा answer है और यहां से under root of 2gh next one is to one हमने NCRT में किया था कि work done conservative है gravity के against मतलब अगर आप एक object को सीधा लेके जा रहे हैं या inclined plane से लेके जा रहे हैं लेकिन height दोनों की exactly same है तो work done की value दोनों में same है तो one is to one is the answer right clear रहा है रहा है रहा है नेक्स्ट तो यह असान question है एक bullet है जिसका mass आपको इस question में given है and fired with a speed of 100 meter per second और emerges तो यह बाहर आती है with a speed of 40 meters per second percentage loss of kinetic energy के है तो यह तो असान है पहले आप initial kinetic energy निकाल ले half into m into u square से फिर percentage loss निकालने के लिए क्या करें kinetic energy को minus कर दें तो यह loss आ जाएगा divided by initial kinetic energy से divide कर दें और hundred से multiply कर लें तो यह तो आई जाएगा मेरे एकाल से तो पॉइंट क्लियर है इसको करने का कोई यूज नी समझ में आ रहा रहा है यहां तर तो लॉस अव कानेटिक अरजी वाइट टो टोटल इनिशन अरजी परसंटेज के चेंज इन कानेटिक अरजी कोड आउट इसमें क्लियर है नेक्स्ट है इसका नहीं M by 2 है इसका अंसर M by 2 है कैसे यह चार पाटिकल थे सेम मोमेंहें तो कानेटिक अरजी किसकी मैक्सिमूम है एक बात बताओ कानेटिक अरजी होती कैए पी स्क्वेर बाई 2m तो पी तो क्या है सबका कॉंस्टेंट है तो कानेटिक अरजी इन्वर्सली पर्पोश्णल टू क्या आजाएगी मास अब जिसका मास सबसे कम है उसके कार्नेटिक नर्जी सबसे ज़्याद है तो यह option आ गया मुझा फर्स्ट आप्शन है M by 2 clear है यहां तक next next day break into two parts bomb फट गया तो क्या लगा है momentum conservation M1 V1 and M2 V2 तो पहली equation क्या बनेगी MA जो MA मास है वो move करेगा किसके साथ V A के साथ और जो M B मास है वो move करेगा V B के साथ equation number one आपको ratio of carnatic energy निकालनी है B की और A की तो half into MB into V B square half into MA into V A square तो इसके अंदर एक काम करें यहां से V B की value निकालनी है क्या MA VA divided by MB और इस V B को यहां put करें चेक करें क्या answer आए रहा है अपस्छन आ रहा है ब? यह option आएगा चेक करना पर यह answer ऐसे आएगा निहीं क्योंकि इस में तो मास में आजायेगा तो कोई बात नहीं यहां से काम कर लो कर नहीं आरा कोई बात नहीं यहां से MB निकाल लो यहां से MB की value निकाल लो MB की value है MA VA divided by VB तो इसकी जगह यहां put कर ले अब check कर ले क्या है क्योंकि eliminate तो करना पड़ेगा ना MA MA को MB कुछ तो hit and trial है कभी VB put करके देख लो कभी MB put करके देख लो कुछ तो answer बीच में बनी जाएगा hit and trial है समझ में आ रहा है यहां तक कैसे करने equation दो ही है आपकी तो उपर से नीचे कुछ ना कुछ पूट करके देखके आपका answer निकालना पड़ेगा ठीक है यहां तक ठीक point समझ में आ रहा है यहां तक next question कर दो दो है यहां तक कर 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 दो है 5 kg का object है वो inclined plane से चला यहां बिल्कुल भी friction नहीं है फिर 2 meter 2 meter यहां से यहां friction present है कितनी mu पता है तो जब यह object यहां से चला तो कितनी height से चला वो निकाल देते हैं यह 10 meter यह 30 तो क्या हएगा 10 into sin of 30 तो इसके पास यहां पर potential energy कितनी है m into m into g into 10 into sin of 30 kinetic तो नहीं है potential energy mg h है जब यह नीची उतरेगा इसकी energy यहां किसमे convert हो जाएगी kinetic में friction तो है नहीं क्लाइन प्लेन में और कितनी kinetic जितनी potential उतरी kinetic value तो सेम ही रहेगी अब जब यह आगे बढ़ेगा तो friction इसकी energy को खराब करतेगी friction का work done खराब करेगा loss करतेगा और फिर भी जो energy बचेगी उससे जाके spring को compress करतेगा और सारी energy इसकी खतम हो जाएगी तो basically हो क्या रहे M into G into 10 into sin of 30 की energy क्या करेगी work done by friction work done by friction क्या new time normal reaction into displacement किती है 2 meter friction का work done इसकी खराब हो जाएगी energy और बाकी बचेवी energy से spring क्या हो जाएगा compress और normal reaction यहाँ पर कितना है 5G क्योंकि जब यहाँ पर आएगा तो normal reaction की value यहाँ पर क्या पूट करने पड़ेगी 5G solve करके निकाल लो X निगालना है X आजाएगा क्ये आपको पता है निकाल के देख लो answer आएगा point समझ में आ रहा है यहाँ तक जो energy है जो आपके पास topmost point पर energy है वो work done by friction में खराब हो गया work done by friction में खराब हो गई और बचेव energy spring को क्या कर दिया compress कर दिया तो X निकाल लो answer point समझ में आ रहा है यहाँ तक सही कर दो तो नेक्स्ट क्वेस्टिन यह रहा पार्टिकल जिसका मास M है और विलोसिटी चेंज हो रही है according to this equation अलफा कॉंस्टेंट है टोटल वर्क दन निकालना है जब डिस्प्लेस्मेंट जीरो से लेके डिस्प्लेस्मेंट दी तक है जब जीरोसिटी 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 जी डी आ रहा है चेक करो डी आ रहा है कि नहीं आ रहा ठीक है यहां तर चेक करो समझ में आ रहा है सब को यहां तक डी आ रहा है कि अंसर ठीक है डी आंसर आएगा कि आ रहा है और institution तरिक करें झाल झाल जिसका मास आपको क्वेश्चन में गिवन है जो की वन कीजी है इसे हिट करती है और दो इंटू दस की पावर दो की स्पीड के साथ आती है हिट करती है फिर यह कॉमन विलोसिटी के साथ मूव करते है और आपको यह बताना है कि इन्होंने कितनी हाइट अटें की ऐसा याद है हमने क्वेश्चन किया करते हैं था यह हैं पहले हम क्या करते हैं momentum conservation. पहले common velocity के लिए momentum conservation कैसे? bullet आ रही है. bullet का mass small m. bullet की velocity आपको पता है. is equal to total mass into common velocity. सबसे पहले क्या निकले की common velocity? फिर मैंने क्या पताया था? फिर energy conservation. sum of potential and kinetic is point per and sum of potential and kinetic is point per will remain same. potential 0 है. यहाँ पर kinetic 0 है. तो नीचे kinetic क्या है? half m plus m into vc square is equal to potential क्या है? m plus m into g into h. तो यहाँ से ही क्या हो गया? cancel vc की value को put करो और height निकाल दो answer. किती हाइट आ रही है? c. method समझ में आ रहे है. पहले momentum conservation से common velocity निकलेगी. उसके बाद energy conservation से क्या होगा? height निकलाएगी. क्या है. ये क्याएग झै झाल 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 यहाँ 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 पर विल्वास्टी की वेल्व निकाल ली कोई डाउट इसमें 20 वी स्वेर आ गया वी स्वेर आ गया सही है हाँ आब वी स्वेर को यहाँ पूट करतेंगे ना ल से ल कट जाएगा करो करो इस इस वी स्वेर को उपर पूट करो यह कंडीशन तो गिवन ही यह वें और उपर पूट करके चेक करो क्या अंसर आ रहे है झाल झाल ठीक यह देखो मैं पुट करने जा रहा हूँ मैं यहाँ पर उपर यह वैल्यू पुट करने जा रहा हूँ तो क्या आएगा मेरे पास वैल्यू आएगी 2G L 1-cosθ divided by L is G sinθ is G sinθ L से L क्या हो गया? cancel ठीक है? हाँ चलो G से G भी क्या हो गया? cancel अब मेरे पास क्या रहा गया? मेरे पास बच गया 2 into 1-cosθ is equal to sinθ max का formula medical के लोग देख ले 1-cosθ max के लोग बोले 2 sin2θ by 2 math में करवा दिया होगा 1-cosθ is 2 sin2θ by 2 medical में बैसे आएगा नहीं ज़ए है थोड़ा सा पर फिर भी 1-cosθ का यह formula है और sinθ is 2 into sin2θ by 2 into cosθ by 2 यह लोग sinθ की जगा 2 into sinθ by 2 into cosθ by 2 ऐसा क्यों? medical की लोग देख ले हमने projectile में एक formula किया था याद है sin2θ range में 2 sinθ into cosθ तो जो यह angle होता है वो आदा हो जाता है तो अगर मैं angle को θ़ट कर दूँ तो फिर यह angle क्या हो जाएंगे आदे हो जाएंगे theta by 2 and theta by 2 समझ्या रहा है यहाँ तक? तो आदे angle हो जाते हैं तो यह formula आ गया max वो लोगो पता लग रहा है यह cancel हो गया 2 से 2 cancel हो गया और sin upon cos का 10 of theta by 2 तो 2 into 10 of 2 into 10 of theta by 2 is equal to क्या गया? 1 clear रहा है यहां तक? यह formula max का है मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा यह standard formula है 1 minus cos theta का 2 sin square theta by 2 यादी करना पड़ेगा यह थीक? तो यह values है medical में chance काम है लेकिन फिर भी यार इतना तो थोड़ा चलो चलता ही है इतना formula याद करने में फरक ही है तो यहां से अब क्या आ गया? यहां से tan of theta by 2 1 by 2 max के लोग जानते हैं angle theta by 2 हमने यह किया भी था वेक्टर में tan inverse 1 by 2 याद है ना? tan जब right side पे जाता है tan inverse हो जाता है ऐसा हमने काफी बार किया था और यह जो 2 है यह भी right side पे चला गया तो 2 multiply हो गया tan inverse को नहीं छेड़ना आपने 1 by 2 option mark कर लेना answer आगया theta का थोड़ा जादा है यह non-medical वालों के लिए ठीक है medical के थोड़ा सा जादा है यह I doubt medical का यह आखरी वाला part नहीं आएगा शाहिद velocity तक तो फिर भी आ सकते है निकालना तो medical वाले velocity तक ही सही है यह max वाला part उनको नहीं आना चाहिए वैसे और non-medical वालों को तो समझ में आ रहे है यह इतनी max उनको आती है इतना तो medical है अपका? medical है? छोड़ दो non-medical वालों समझ में आ रहे है क्या करने और medical वालों को इस portion से ऊपर समझ में आ गया क्या करने बस उतना ही बहुत है उतना ही बहुत है तो idea समझ में आ रहा है कि किस type से question solve हो रहे है right clear next जो question है उसमें क्या given है? यह given है potential energy u आपको given है x, y, z में है आपको क्या निकालने है? x component of force निकालने है आपको याद है f is equal to minus du by dx क्योंकि कॉंसर component निकालने है? सिरफ x और मैंने काया था अगर x निकालने है partial derivative कर देना है इसका तो partial derivative में क्या किया था? minus d by dx of u की जगा क्या put करेंगे? 2 x square 3 y cube 2 z यह लो इसको differentiate करते हैं partial के अंदर क्या rule बताया था? यह सब constant बने जाएंगे इसको छोड़ दो इसकी differentiation ही आएगी और आपको x की value क्या बन है यहाँ पर? 1 आप x की जगा यहाँ 1 put करें answer minus 4 और magnitude में क्या mark करेंगे? 4 x component of force 4 है जासे यह तो clear है next है next दो blocks हैं दोनों के mass given है यह ना natural length पे spring है तुम गए तुमने इसको velocity v दे दी और इसको भी velocity v दे दी अब क्या हुआ? spring पूरी तरह expand हो गया जब यह expand हो गया तो extreme position पे जाके दोनों की velocity क्या हो गई? 0 और spring क्या हो गया? expand हो गया, यह expansion है तो क्या हुआ? आपने जब इसको energy दी थी या velocity दी थी तो आपने kinetic energy दी थी कितनी दी थी? half mv square प्रस half mv square current energy थी spring energy आपर क्या थी? 0 थी जब यह पूरा खिच गया तो सारी की सारी energy spring में चलेगी kinetic energy क्या हो गई? 0 to equate कर लेना आपको x निकालना निकाल देना answer आजाएगा check कर लो तो आपने energy दी half mv square half mv square और equal to spring energy half k square कितना answer? B B method समझ में आ रहा है करना क्या है? कैसे questions को करना है? point समझ में आ रहा है सबको? ठीक है? clear है यहां तक? clear है यहां तक? DR है क्या? एक में चेक कर देता हूं पीछे की देखना क्या रहा है? अहां B रहा है इसका B रहा है ठीक है? रहा है न? V by 2 ठीक है next question Orthop कर्वाइएच एंप 9 ए कर देक है कर्वाएए़ड है क्याफ च्ट्थर झाल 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 है इसके अंदर एक बुलेट है जिसका मास 200 ग्राम है ये लो मास की वेल्यू किती है 200 ग्राम है 200 डिवाइड़ बाई 1000 है और इनिशल कानेटिक इनरजी किती है 90 जूल है मतलब हाफ इन्टू एम इन्टू यू स्क्वेर इस 90 सबसे पहले आप क्या निकालोगे यहां से यू निकालोगे फिर वो बाहर निकलता है 90 जूल 40 जूल के साथ वो बाहर निकलती है ये बुलेट पानी में से निकल के 40 जूल से बाहर निकलती है तो ये आपकी फाइनल एनरजी है half mv square equate करके क्या निकल जाएगा वी निकल जाएगा तो यहाँ पर u आ गया यहाँ पर v आ गया और question में यह given है कि इसके अंदर यह यहाँ से यहाँ कित्ती देर में पहुंचा एक सेकेंड में एक सेकेंड में पहुंचता है पर काम करो आप पहले v और u निकाल के case नमबर 1 है यह v square minus u square 2as नहीं आप यहाँ पर v is equal to u plus 80 लगाओ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर काम करो case number 1 में case number 1 में आप पहले v is equal to u plus at लगाओ क्योंकि time आपको पता है तो यहाँ से na a आएगा और negative में आएगा retardation आएगी v और u की health से पहले a आएगा retardation आएगी ठीक है retardation आगई पर हमने यह निकालना है कि minimum length of the pool क्या हो L क्या हो कि bullet किस पे आजाए completely rest पे अब case number 2 बनाना पड़ेगा case number 2 में velocity u तो same रहेगी जो इसकी u निकाली पर final velocity क्या करनी पड़ेगी 0 L निकालना है तब case number 2 में लगाओ v square minus u square is 2 into a into s तो a यहाँ से put यहाँ करके L की value निकालना answer तो point समझ में आ रहा है कि दो case है हमें ऐसे question किये थे class में plank वाले bullet गुज गई और plank में से spring pool में से निकाल रहेगी बात है क्या ही फरक है तो थोड़ा सा बास practice की बात है चीजों दिखरी है clearly कि कैसे इसको करना है point समझ में आ रहा है दो case बनेंगे पहले से a निकलेगा और फिर इसमें put करके क्या निकलेगा v square minus u square 2 a s से l की value आ जाएगा method समझ में आ रहा है कि क्या rule है क्या है क्या है क्या है क्या है बजाएगा next question क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है और राएगा झाल question है ball is thrown up vertically और वो h height तक ऊपर जाती है find the ratio of times in which it is at a height of hy3 while going up and coming down respectively बड़ी confusion है इस question में वैसे मैं आपको बदाता हूँ confusion है कहाँ और करना कैसे है सबसे पहले case number 1 मनाते हैं आपकी जो ball है या जो भी body है उसको आपने h height तक गेरा तो इसकी topmost point पर velocity 0 हो जाती है initial velocity मुझे नहीं पता क्या है पर मैं इसमें लगा सकता हूँ v square minus u square 2as और लगा के 0 square minus u square 2 into minus g into h से मैं u की value निकालनूँगा under root of 2gh तो at least मुझे ये पता लग गया कि ये body को उपर फैंका जा रहा है with a velocity of under root of 2gh क्या है point क्लिए रहा है तो मेरा case क्या बना मैं अपनी body को उपर फैंक रहा हूँ मुझे ये बास समझ में आ रही है और मैं body को ऊपर फैंक रहा हूँ with a velocity of under root of 2gh मैं फिर शुरू करता हूँ अब वो कह रहा है कि रास्ते में एक height आएगी कितनी height आएगी hy3 ठीए रास्ते में height के आएगी hy3 clear है तो मेरे को समय निकालना है अब body की journey हुई कैसे बताओ body कैसे जाएगी body यहां से चलेगी top पे जाएगी body फिर ground पे वापस गिर जाएगी तो पूरी journey ground से start हो के ground पे खतम हो जाएगी question है कि बताओ ratio of time कि जब यह body नीचे से hy3 पे आई तो मान लो नीचे से hy3 पे कितने समय में आई t1 तो यह time है t1 का ठीक है तो hy3 जाने का time क्या है t1 ठीक और फिर यह वापस आई अब अब वापस आने में क्या हुआ यह उपर गई यह उपर गई फिर उसके बाद यह नीचे आई और फिर यह down विल्कुल नीचे आगी जब नी complete हो गई तो यहां से घूम के वापस आने का time है t2 आपको ratio निकालनी है t1 is to t2 जबकि question में ऐसा appear होता है कि आपको time की ratio पूछी जा रही है h by 3 नीचे से और h by 3 ऊपर से ऐसा लग रहा है कि इसकी ratio निकालनी है और यह ratio निकालनी है time की ना जर्नी को complete करना है down का मतलब बिल्कुल जमीन पर आना तो आपको पूरी जर्नी में यहां का time t1 और बचा हुआ time t2 की ratio निकालनी है तो points में आया है क्या question है points में आ रहा है question के तो इस question को करने के लिए calculation पोड़ी मुश्किल है बट लेकिन concept wise में बताते हूं करना क्या है पहले काम करते हैं यहां पे velocity निकालने के लिए मैं काम करता हूं energy conservation लगाता हूं इस point पे और इस point पर sum of potential and kinetic बरापर कर देता हूं potential की value यहां पर क्या है 0, kinetic है half m into under root of 2gh का square यहां potential के mg into कितना hy3 और kinetic कितनी है half m into v' का square मालों यहां भी loss की v' है तो यहां से equate करता हूं mg into hy3 half m into v' का square is equal to half m into under root of 2gh का whole square तो energy conservation लगा के पहले मैं v' नेकाल लेता हूं हाला कि kinematic से भी निकल सकती है problem नहीं है ऐसी यूटी साफ 80% निकल सकता है पर मैंने energy conservation से किया और energy conservation से मेरे पास जो answer आया वो आया v' की value आई under root of 4gh by 3 ही आएगी तो अब मेरा question क्या बना मेरा question है कि यह जो height है यह height h है यह यह जो height है यह कितनी है h by 3 है मैंने कितनी velocity से उपर body को फैंका root 2gh इस point पर velocity कितनी है under root of 4 by 3gh यह कहानी है और यहां पर velocity 0 है अब यह नई कहानी बन गई clear है यहां तक point focus में आ रहा है कि क्या है इसमें यहां तक हम लो तो मैंने energy conservation से velocity निकालनी है और तो कुछ भी निकाला है इसमें ठीक है यह point समझ में आ गया अब यह कुछ साथ सुत्रा question बनगे हम आपे करे शुरू velocity तो निकालनी पड़ेंगी रास्ते की तभी को आप जिरूरी नहीं कि energy conservation से velocity निकाले आप kinematic से निकाल सकते हैं पर मेरे को लगता है energy conservation ज्यादा easy है तो अब मेरे पास क्या question बन जाता है मेरे पास जो question बनता है वो यह बनता है कि मेरे को अब समय निकालने है यहां से यहां का समय कितने है T1 अब में kinematics लगा रहा हूं इस portion में V dash is U plus minus G into T1 V dash की जगा under root of 4GH by 3 U की जगा under root of 2GH minus G into T1 तो यहां से solve करके T1 निकाल लेना और T1 की value आपके पास यह आजाएगी root 2GH minus 4 by 3GH divided by G T1 समाल के रख लो आपको नहीं आएगी पकी बात है आप सिर्फ concept समझें आप सिर्फ concept समझें क्योंकि आपको यह velocity 2 meter per second 3 meter per second तो आ सकती है लेकिन मेंज वालों को ऐसा आ सकता है फोड़ा calculation ने concept वही समझें सिर्फ आप तो point क्लिए रहा है अब मेरे को time निकालने कहां का अब मेरे को ऊपर जाने का time निकालने क्या होगा मतलग कि यह वाला time मान लो कितने t' है अब यह फिर से kinematics अब मैं क्या गरूंगा final velocity initial velocity v is equal to u u plus minus g into t' तो यहां से आप solve करके क्या निकाल सकते है पी डाश की value आपके पास यह आ जाएगी ठीक है अब मेरे को क्या निकालना है मेरे को t1 तो पता लग गया अब मेरे को time निकालना है यह वाला time वापस आने का time आने और जाने का time हमेशा क्या होता है same ऊपर t' तो नीचे भी डाश और यह वाला time और यह वाला time भी क्या होगा t1 क्या आने और जाने का time same तो total time क्या बनेगा green color में चो बनेगा total time t2 क्या बनेगा t' plus t' plus t1 तो total time क्या बनेगा t' plus t' plus t1 अब t' तुम्हें पता है t1 तुम्हें पता है t2 आ गया और finally तुम्हें क्या निकालना है ratio निकालना है t1 is to t2 की कि मिस्ट्री के दो question और कर लेना इसकी जगा ठीक है कर सको तो घर लेना तो यहां से इसकी जो calculation है आप check कर सकते हो इसकी calculation देखने में पता लगी रही है काफी complex है math वाले करते रहेंगे बैठके यह concept ऐसा कुछ करना है point समझ में आ रहे है यहां तक medical वाले रिलाक्स रहें उ next next question यह आएगा यह तो अत्या है यह तो normal है सारे question तोड़ना है एगा question होता है इसा next यह आत्या है आप पहले na x-axis का work done निकाल ले x-axis में work done क्या होगा force x-axis की into dx और ऐसी y-axis का निकाल ले y-axis में work done की value क्या होगी force 3y square into अलग लग निकाल ले अलग लग कर ले आइक को अलग कर ले जी को लग कर ले और limit बोलो x की क्या लगेगी one से लेके 2 तक और limit y की क्या लगेगी 3 तक तो w1 आ गया w2 आ गया total work done क्या होगा w1 plus w2 तो इसे integrate कर ले x की integration अलग है y की अलग है दोनों work done को add कर ले आड़ कर लिए और अंसर चेक कर ले 25 आ रहा है, टेस्टेट है 25 या आएगा, चेक कर ले इंटिकेशन से, method समझ में आ रहा है कि कैसे करने है इसमें, आज की बाद या problem आ रही कि समझ में कैसे करनी है, x को अलग करने y को अलग integrate करके आड़ करने है सब्सक्राइब करना है कि कैसे करना है इसमें यह क्वेश्चन अलड़ी अपने किया हुए है यू एनरजी आर की फॉर्म में चेंज हो रही है आपको क्या निकालना है equilibrium distance बताना है equilibrium होता क्या है जब net force क्या होती है zero तो energy से force कैसे निकलती है f is equal to minus du by dr यही होती है force तो तुम इसके अंदर d by dr of u की जगा value पुट कर देना r की पावर 10 b r की पावर 5 तो यहां से solve करके क्या है कि force और net force को क्या कर देना equal to zero zero put करके अपने आप आ रहा जाएगा जो भी आ रहाएगा माग कर लेना वही equilibrium distance होगा क्योंकि equilibrium का मतलब net force zero तो पहले force निकालो उसे differentiate करो equal to zero करो और यह problem booklet के अंदर भी और मैंने आपको करवाई भी थी पॉइंट समझ में आ रहा है कि क्या rule लगेगा इसमें कोई doubt इसमें यह भी करवाई थी circular में वैसे तो अब आपको नहीं आएगी तनी question पढ़ लो question है एक पत्थर को string से vertical circle में घुमा दिया at a certain instant of time stone is at the lowest position and at a speed of u the magnitude of change in velocity velocity नहीं change in velocity जब वो कहां पर पहुंचेगा horizontal तो यह change in velocity गिवन है compare करके x निकालना है तो वो easy question है यह देखने में ऐसा है तो आप इसको आपको question में ऐसे गिवन है कि suppose यह आपके पास एक pendulum है और यह pendulum horizontal हो जाता है यहां पे इसकी velocity given है यू given है यू जब यह circular motion में move करता है यहां पे move कर रहा था velocity given नहीं है पर वी velocity है रुका नहीं है vertical circle में move कर रहा है तो velocity भी है और L मालनो इसकी length है आपको क्या given है change in velocity अब change in velocity तो तब निकलेगी न जब वी निकलेगा वी तो पता ही नहीं है और वी निकालने के लिए क्या करेंगे energy conservation यहां पर और यहां पर energy को equate कर देते है potential यहां पर क्या है zero kinetic है half m u square potential यहां पर क्या है mgl और kinetic क्या है यहां पर half m v square जीरो नहीं है तो move करता जा रहा है इस instant पर velocity भी है इन्हें equate कर लो half m v square plus mgl half m u square m m cancel v square by 2 plus gl is u square by 2 v square by 2 is u square by 2 minus gl या v square is u square minus 2gl यह low यह v square की क्या आगई value आगई तो energy conservation से आपको u गे बने और वासे v आगया यह point clear रहा था आपको क्या निकालना है आपको निकालना है change in velocity बोलो change in velocity कैसे निकलेगी बोलो final velocity minus initial velocity बिल्कुल गलत है क्योंकि vector quantity है भाई एक u है और एक v है और angle इनके बीच में 90 है subtraction of vector करो v2 vector minus v1 vector under root of parallelogram वाला formula v square plus u square minus 2 v into u और angle इनके बीच में कितना है 90 plus 90 कैं 0 तो change in velocity क्या आगई v square plus u square लेकिन v square आप निकाल चुके हो यहां पर value को put कर दो जब value put करोगे तो आपके पास यह value आएगी और यहां से 2 common निकाल लो u square minus 2 gl आएगा अब compare करो जो paper में given है numerical में x given है तो x की value क्या आएगी 2 आएगी booklet check कर ले ना booklet की problem है यह करवाई थी change in velocity circular motion में अब यह problem है retain करने की याद ही रहता बंदे ने जिंदगी में किया था नहीं किया था याद रह गया तो ठीक है यह point समझ में आ रहा है यहां तक without this में हाँ यह आ सकती है यह medical में भी कोई बड़ी बात नहीं है change in velocity कोई बड़ी बात ही निकाल दी हमने ठीक है और concept समझ में आ रहा है यहां तक आप circular motion की video चेक कर ले ना same question किया हूँ है यह answer है उसका और booklet के अंदर भी दिखा सकता हूँ same answer है ठीक है ठीक है और इसमें कि बहुत असान question है next particle है V पत है work done निकालना है मैंने अभी करवाया भी था एक बर X की जगा 0 put कर दो V1 आ गया एक बर X की जगा 4 put कर दो V2 आ गया change in kinetic energy कर लो work done की value आ गया हो जाएगा यह question solve ठीक जैसे इस question को कैसे करना है वो कहरे एक body को release किया आपने U is equal to 0 यहां से और वो why not नीचे आ गई यहां पर मुझे kinetic energy बतानी है इसकी क्या होगी अब kinetic energy निकालने के लिए मेरे को V2 चाहिए तो कोई बात नहीं यहां पर लगाओ V2 minus 0 square 2 into G into why not इस V2 को यहां पुट कर दो option mark कर दो answer आ जाएगा असान question है तो velocity तो निकाली लोगे और velocity निकालके हाफ Mb square से kinetic energy आ जाएगा quit out इसमें ठीक है next है एक body है जिसका mass M है dropped from height of H तो H height से body को drop किया तो उसके पास energy थी कितनी MGH अब काइदे से क्या question है वो ground पे आई और ground पे उसके velocity कितनी है 0.8 into under root of GH काइदे से होना तो यह चाहिए था कि potential सारी कि सारी किसमे convert हो गई कानेटिक में पर हुई नहीं अगर आप यहां कानेटिक निकाल लें तो कानेटिक energy आएगी half into M into velocity का square निकाल ले ना अब अगर air की friction ना होती तो यह बराबर होते air की friction है तो loss किसमें कि या air की friction ने तो कैसे करेंगे इस energy में से इस energy को minus कर दें जो difference आएगा वही answer है इसमें तो pen को भी हात नहीं लगाना कैसे क्यों air की friction एक resisting force है और resisting force का work done हमेशा negative है answer ही है करना ही नहीं है answer solve क्यों कर रहा हो है इसे तो answer ही A बनता है और कुछ बनता ही नहीं है frictional की force है air की friction negative work done करेगी answer solve क्यों करना answer negative है और last question एक potter lifts a heavy suitcase तो एक कुली है वो एक suitcase उठा रहे और वो force कहां लगाएगा उपर लेकिन वो इसको lower कर रहे down by a distance of 80 cm yellow s पत है तो work done की value इसमें negative आएगी कोई कहता है जी उसको lower करने के लिए force नीचे नहीं लगाएँगे मेरे को कोई बोलता तो थैला कैसे पकड़ते हो ऐसे पकड़ते हो कि ऐसे पकड़ते हो ऐसी पकड़ते हो ना थैले को तो ऐसी पकड़ते हो तो force तो उपर ही लगेगी तुम थैला नीचे करो या थैला ऊपर करो force तो उपर ही लगेगी अब तुम थैले को नीचे कर रहे हो तो displacement समझ में आ रहा है यहां पर कि क्या लोगिक है इस में आंसर नेगेटिव क्यों आएगा